cryptocurrency मार्केट में हैं काफ़ी सारी कैटेगरीज, काफ़ी सारे नैरेटिव्स जहां पे आप रिसर्च करके अच्छा पैसा बना सकते हो। बट यहाँ पे एक चीज़ जो हमने पास में देखी है वो ये देखी है, अगर आप देखेंगे historical screenshot cryptocurrency market का, जो कि मैं आपको दिखा रहा हूँ 2015 से, इस चीज़ को देखना बहुत ज़रूरी है कि यहाँ पे जो ओल्ड कॉइन्स होते हैं उनसे ज़्यादा नया कॉइन परफॉर्म कर जाता है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ पियर कॉइन के बारे में, जो कि एक टाइम पे सेवन्थ नंबर पे आता था cryptocurrency मार्केट में, और आज की डेट में ये कहीं भी दिखता नहीं है। शायद आपने इसका नाम भी नहीं सुना होगा। और इस एक टाइम पे 10 मिलियन डॉलर की मार्केट कैप कैप्चर रखता था, जो कि उस टाइम से मैं बोलूँ अगर उस टाइम की मार्केट के हिसाब से काफ़ी बड़ी होती थी। तो यहाँ पे हम आज एक ऐसी कैटेगरी डिस्कस करने वाले हैं जिसपे अगर आप अगले 4 से 5 महीने ध्यान देते हो तो बहुत ज़्यादा आपका प्रॉफिट बन सकता है। कौन सी कैटेगरी है, किस तरीके से उसमें हाइप आने वाली है, क्या उसका रीज़न है, काफ़ी सारी चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ। आज की वीडियो के टॉपिक्स की अगर हम बात करें, so in this video we are talking about reason of growth of this sector in crypto, most hyped sector in coming months. पहले भी इस पर मैंने वीडियो बनाई थी, दोबारा आपको एक रिमाइंडर दे रहा हूँ कि अपनी रिसर्च पर लग जाओ, क्योंकि मार्केट अभी जब थोड़ी सी स्लो है या फिर हम बोले साइडवेज है, आपको अपॉर्चुनिटी दे रही है थोड़ा टाइम स्पेंड करने का रिसर्च पर, तो रिसर्च आपको ज़रूर करनी चाहिए। यहाँ पे मैं करूँगा दो एग्जिस्टिंग कॉइन्स का एनालिसिस, फंडामेंटल और टेक्निकल साइड दोनों। यहाँ पे एक कॉइन की मैं बात करूँगा जो यहाँ पे आपको एक काफ़ी बड़ी अपॉर्चुनिटी अगले आने वाले 1 से 2 महीने में देने वाला है। यहाँ पे हाई चांसेस हैं कि फरवरी में ये कॉइन लॉन्च होगा, यानी कि इसी महीने ये कॉइन लॉन्च होगा, और अगर नहीं होता है तो मार्च में आपको ये आता दिखेगा। बट यहाँ पे एक मैसिव अपॉर्चुनिटी आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ, और कैसे आप ज़ीरो डॉलर से टेन थाउजेंड डॉलर्स तक का भी प्रॉफिट इस कॉइन से कर सकते हो दोस्त। So this is not a clickbait, it is gonna happen. आपको सिर्फ चाहिए थोड़ा सा कन्विक्शन, रिसर्च और थोड़ी सी मेहनत। तो आपके लिए रिसर्च तो हम कर ही रहे हैं, कन्विक्शन आपको बनानी पड़ेगी और मेहनत भी आपकी ही लगेगी दोस्त। सो आज की वीडियो को चालू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, बिकॉज जैसा कंटेंट मैं आपको देता हूँ शायद ही कोई देता होगा, और ये है cryptocurrency का बेस्ट यूट्यूब चैनल। ऐसा मैं नहीं कहता हूँ, ऐसा हमारे सपोर्टर्स और हमारे सब्सक्राइबर्स कहते हैं। तो आज एक छोटा सा ट्वीट मैंने किया, एक्सपेरिमेंटल ट्वीट बोल सकते हैं इसको, जहाँ पे मैंने बोला कि आप अपने फेवरेट इन्फ्लुएंसर को, क्रिप्टो इन्फ्लुएंसर को चैलेंज कर सकते हो। मैंने यहाँ पे बताया कि मेरी जर्नी जो है क्रिप्टो में 2 साल की रही है अभी तक यूट्यूब पे, और कमेंट करके बताया कि आपने कितना प्रॉफिट कमाया या कितना लॉस किया या आपको मेरा कंटेंट सही लगता है, बुरा लगता है, क्या आपको लगता है। तो यहाँ पे 100 से ज़्यादा लोगों ने अपना रिव्यू दिया है जो कि सारे ही मेरे रियल फॉलोअर्स हैं। तो Twitter पे आपको फॉलो ज़रूर करना चाहिए, और मैं चाहूँगा कि आप भी यहाँ आके मेरी Twitter प्रोफाइल पे हाईलाइट्स पे आपको एक कमेंट, हाईलाइट्स पे अगर आप क्लिक करेंगे तो सबसे ऊपर ये ट्वीट दिखेगा, इस पर कमेंट करके अपना एक्सपीरियंस ज़रूर बताइएगा। आज की वीडियो का लाइक टारगेट रखेंगे सिर्फ और सिर्फ 1000 लाइक्स का, क्योंकि जो मैं आपको डेटा दे रहा हूँ वो आपके काफ़ी काम आ सकता है। तो वीडियो देखने के बाद आप डिसाइड कर सकते हैं कि आपको ये लाइक टारगेट पूरा करना है कि नहीं करना। आपके लिए बहुत ईजी हो सकता है, बट हमारे लिए ये बहुत मोटिवेशनल हो जाता है। तो आप चैनल पर नहीं हैं तो ऑब्वियसली अभी तक आप TELEGRAM नहीं जुड़े हैं तो TELEGRAM में ज़रूर जुड़िएगा। TELEGRAM पर हम करते हैं अपकमिंग कॉइन्स पर काम। आज का जो कॉइन है, जो थर्ड लास्ट कॉइन है जिस पर मैं बात करूँगा, थर्ड कॉइन जो कि आने वाला है फरवरी में, और उस पर काफ़ी हाइप बन सकती है, पैसा भी बन सकता है आपका विद आउट एनी मनी, कोई पैसा आपको नहीं लगाना है। किस तरीके से मैं बताऊंगा सारी चीज़ों को और किस तरीके से आप जो दो एग्जिस्टिंग कॉइन्स है उसमें काम कर सकते हो। बहुत सारी चीज़ें इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूँ, तो TELEGRAM में ज़रूर जुड़िएगा, नीचे OFFICIAL LINK है। काफ़ी बार मैं वीडियो में टाइम वेस्ट करता हूँ ये बोल के कि TELEGRAM में जुड़ो, कॉपी लिंक जो नीचे OFFICIAL LINK है उससे ज्वाइन करो, स्कैम लिंक से मत ज्वाइन करो। इसलिए करता हूँ क्योंकि बहुत सारे है ना स्कैमर्स हैं मार्केट में। ये देखो, हमारे एक सब्सक्राइबर ने हमें स्क्रीनशॉट भेजा है कि हमारे नाम से कोई स्कैम कर रहा है, ढाई सौ डॉलर का आईडीओ बेच रहा है। मैं नहीं बेचता हूँ भाई आईडीओ, और रातों रात अमीर होने की स्कीम मेरे पास कोई भी नहीं है। सो आप अगर TELEGRAM में जुड़ना चाहते हैं तो नीचे दिए गए लिंक से ज्वाइन हो, और आपको इशू आ रहा है तो आप मत ज्वाइन हो, कोई दिक्कत नहीं है। यूट्यूब पे भी मैं बहुत डेटा दूंगा, बट अगर आप TELEGRAM पे ज्वाइन होते हैं तो जितने भी अपकमिंग कॉइन्स आएंगे जिसकी लिस्ट आपको पिन मिलेगी TELEGRAM में, अभी तक हम यहाँ चार से पाँच कॉइन में अपनी लिस्ट में से एंट्री ले चुके हैं, सब में ही हमें हंड्रेड परसेंट प्लस गेन मिला है। कई कॉइन्स पे तो टेन एक्स भी मिला, जैसे कि सेलेस्टिया, ठीक है। तो हंड्रेड परसेंट के नियर सब में गेन मिलता है, हम अपना प्रॉफिट बुक करके कर देते हैं, प्रॉफिट को होल्ड। बट अब यहाँ धीरे धीरे स्ट्रैटेजी चेंज होती जा रही है दोस्त। और TWITTER पर सिर्फ मैंने ये नहीं बताया आपको कि मेरे ऊपर रिव्यू दो, बट यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ मैंने शेयर करी है आज रेंडर के रिगार्डिंग। ऑल्दो ये वीडियो रेंडर के लिए नहीं है, रेंडर के लिए मैंने एक वीडियो बनाई थी जो लास्ट वीडियो थी हमारी, उसमें मैंने बताया था कि कैसे टेक्निकल साइड पे और फंडामेंटल साइड पे दोनों ही रेंडर बहुत स्ट्रॉन्ग लग रहा है। बट यहाँ पे ना नौ सौ सोलह लोगों ने रेंडर को लॉन्ग कर रखा है। तो लोग बहुत सारे क्या करते हैं, स्ट्रॉन्ग कॉइन देखते हैं वो लॉन्ग शॉर्ट कर देते हैं हाई लीवरेज पे, वो आपको नहीं करना है। ये एक वार्निंग मैंने TWITTER पे दिया, अगर आप अपने पोर्टफोलियो को सेफ भी रख लोगे ना, अगर आप कोशिश ना करो रातों रात पैसा बनाने की और अगले दो साल का एक टाइम पीरियड लेके चलो तो आप काफ़ी पैसा बना सकते हो। बस लॉन्ग शॉर्ट करते हुए ये मत करो कि हाई रिस्क एरिया पे आप लॉन्ग या शॉर्ट कर रहे हो। यहाँ पे जो डेटा सजेस्ट करता है वो ये करता है कि हाँ रेंडर को लॉन्ग करना काफ़ी रिस्की हो सकता है। स्पॉट में आप ले सकते हो रिस्क, बट लॉन्ग शॉर्ट आपको चार्ट देखना आना चाहिए, मार्केट को अंडरस्टैंडिंग आपको आनी चाहिए। तो ऐसी चीज़ें मैं TWITTER पर शेयर करता है, तो TWITTER का OFFICIAL LINK नीचे डिस्क्रिप्शन में, तो आप ज्वाइन कर सकते हो। आज की वीडियो में हम बात कर रहे हैं आर डब्ल्यू ए नैरेटिव की। So R W A narrative के बारे में बहुत सारी बातें हमें करनी है। सो, यहाँ पे क्या रीजन होने वाला है आर डब्ल्यू ए हाइप का। सो ब्लैक रॉक जैसी इतनी बड़ी company R W A hype पे, रियल वर्ल्ड एसेट हाइप पे, tokenization of real world assets पे बुलिश है। यानी कि जो रियल वर्ल्ड एसेट्स हैं उसमें आपको आ, मैं बोलूँगा आर डब्ल्यू ए का बहुत बड़ा एक प्ले होता दिख सकता है इस इस बुल साइकिल में, जो कि चौबीस पच्चीस में हमें देखने को मिलेगी। बट यहाँ पे ना बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको रिसर्च करनी पड़ेगी। देखो आर डब्ल्यू ए की नीड क्या है, रियल वर्ल्ड एसेट की नीड क्या है इन दिस वर्ल्ड, ठीक है। सो एक यूज़ केस दिखाता हूँ, प्रॉपर्टी बाइंग, ठीक है। प्रॉपर्टी बाइंग यूज़ केस कैसे हो गया कि फॉर एग्जांपल अभी क्या है कि आप स्टॉक EXCHANGES पे प्रॉपर्टी के रेंटल को ट्रेड कर सकते हो, बट अभी क्या आप ऐसे प्रॉपर्टी खरीद सकते हो कि पाँच करोड़ का एक प्लॉट है, फॉर एग्जांपल मैं बता रहा हूँ आपको, तो उसके लिए आपको पाँच करोड़ ही चाहिए। बट आने वाले टाइम में, अगले आने वाले चार से पाँच सालों में ऐसा ज़रूर होगा कि फ्रैक्शनलाइज्ड प्रॉपर्टी जो होगी वो एक चीज़ होगी कि एक प्लॉट है उसमें सौ बंदे मिलकर पैसा लगा रहे हैं। सो अभी क्या होता है, जैसे बिटकॉइन आप खरीद पाते हो फ्रैक्शनलाइज्ड, कि आपको बिटकॉइन खरीदना ज़रूर ज़रूरी नहीं है एक बिटकॉइन आपको पूरा खरीदना है, ऐसे ही आप आने वाले टाइम में प्रॉपर्टी खरीदोगे। बट ये सब स्पेकुलेशन है, ये आने वाले टाइम में आएगा, ऐसी न्यूज़ आती रहेगी, ब्लैक रॉक बुलिश है, ये पार्टनरशिप हो गई, वो पार्टनरशिप हो गई, तो पंप्स आएंगे, डंप्स भी आएंगे, क्योंकि यहाँ पे नाइन्टी परसेंट कोई, हर कोई कॉइन ना जेम नहीं होता, बहुत सारी लिस्ट लोगों की है आर डब्ल्यू ए नरेटिव से रिलेटेड। तो मैं भी आर डब्ल्यू ए पे काम कर रहा हूँ, अपनी जेम लिस्ट रेडी कर रहा हूँ और अप्रॉक्सीमेटली ट्वेंटी कॉइन्स के, एंड मोस्ट लाइकली अगले हफ्ते वीडियो भी आएगी, पूरे एनालिसिस मैं आपको दूंगा, टेक्निकल, फंडामेंटल। सो उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, वीडियो आपको मिल जाएगी। सो आपको डीप रिसर्च करनी पड़ेगी, आपको समझना पड़ेगा जिस कॉइन में आप पैसा लगा रहे हो वो लॉन्ग टर्म के लगा रहे हो या शॉर्ट टर्म के लगा रहे हो। लोग अपने पैसे को संभाल नहीं पाते क्योंकि वो डिसाइड नहीं कर पाते कि ये जो एंट्री है लॉन्ग टर्म है या शॉर्ट टर्म है। शॉर्ट टर्म है तो प्रॉफिट लेके निकलो, लॉन्ग टर्म है तो पूरी रिसर्च करके एंट्री करो, बिकॉज नाइन्टी परसेंट कॉइन्स का कोई यूज़ केस नहीं निकलेगा। ऐसा हमने होता हुआ देखा है पास में metaverse सेक्टर में, राइट। स्टार्टिंग में चार पाँच छः कॉइन पंप हुए, जो उसके बाद के सौ कॉइन आए सारे डंप हो गए, जीरो हो गए। तो जीरो होने से आपको बचना है। अगर आप आज देखो, पहले दो हज़ार इक्कीस की बात करें तो बहुत डिफरेंट था, अब मार्केट बहुत ज़्यादा डिफरेंट है और आप जिस पोजीशन पे बैठे हो बहुत अच्छी पोजीशन पे बैठे हो बिफोर हाविंग। हाविंग है अगले सत्तर दिन में, बहुत अच्छा टाइम है, काम करो, रिसर्च करो। यहाँ पे जो प्रोजेक्ट्स आपको फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग लगते हैं, मेरे हिसाब से यहाँ पे मार्केट में सिक्सटी परसेंट पोर्टफोलियो होना चाहिए, फोर्टी टू थर्टी परसेंट आप रख सकते हो अपने हाथ में सेफ्टी पर्पज़ के लिए। बट बहुत सारे लोग मैंने देखे जो हंड्रेड परसेंट ही स्टेबल्स में, उनको काफ़ी दिक्कत आने वाली है आने वाले टाइम में। सो यहाँ पे जब आर डब्ल्यू ए नरेटिव की बात होती है तो सबसे फर्स्ट लेयर कौन सी होती है आर डब्ल्यू ए की, वो होते हैं ओरेकल्स। ओरेकल्स होते क्या हैं, ठीक है, यहाँ पे ओरेकल चाहिए होते हैं रियल वर्ल्ड डेटा को स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट पे लगाने के लिए हमें ओरेकल चाहिए। सिंपल लैंग्वेज में बता रहा हूँ, एक एग्जांपल भी देता हूँ। फॉर एग्जांपल किसी ने एक वेदर ऐप बनाई डी फाइव है ब्लॉकचेन पे, जहाँ पे एक स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट होगा। स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है बेसिकली, कोई कंडीशन मीट होती है तो ऑटोमेटिकली रिजल्ट देता है। This is a coding thing, ठीक है। तो ज़्यादा डीपली आपको समझने की जरूरत नहीं है, जितना आप स्टडी करोगे आपको समझ आता रहेगा। सिंपल लैंग्वेज में समझाऊँ तो यहाँ पे फॉर एग्जाम्पल कोई ब्लॉकचेन ऐप मैंने बनाई, ठीक है, मुझे डेटा देना है वेदर का कि आज सनी होगा वेदर या रेनी होगा, तो वो रियल वर्ल्ड डेटा मैं वेदर ऐप से निकालूंगा और ब्लॉकचेन पे डालूंगा। उसके लिए ओरेकल्स हमारे लिए यूज़ होते हैं, ठीक है। तो ये EXCHANGES पे भी होते हैं, डिसेंट्रलाइजेशन, बहुत सारे यूज़ केस है। Smart contract is the new tech that is needed, जिससे ज़्यादा फास्ट हो जाता है, ऑटोमेशन हो जाता है। तो स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट्स पे रियल वर्ल्ड डेटा लाने के लिए हमें ओरेकल्स की ज़रूरत है। So oracle are needed to grow the R W A sector. ये चीज़ मैंने आपको क्लियर कर दिया। बात करेंगे जब ओरेकल्स की तो बहुत सारे ओरेकल कॉइन है, बट यहाँ पर मैं तीन कवर करने वाला हूँ। सबसे ज़्यादा फोकस रहेगा लास्ट कॉइन पे, ठीक है। सबसे पहले कॉइन को अगर हम कवर करें तो चेन लिंक है, पुराना कॉइन है, राइट। और चेन लिंक में चार्ट में बहुत अच्छा ब्रेकआउट भी है। अगर आप देखेंगे इसकी वैल्यूएशन को तो टेन बिलियन डॉलर्स की वैल्यूएशन अभी मार्केट कैप है, basically not fully diluted market cap. यहाँ पे सप्लाई जो है, सप्लाई फिफ्टी एट परसेंट मार्केट में है, अभी भी थोड़ी आनी बची है। आईसीओ से अगर आप देखते हो तो आरओआई इसका सोलह हज़ार परसेंट अभी चल रहा है करंट रेट पर, और ऑब्वियसली मार्केट के साथ साथ चेन लिंक भी बहुत डाउन है। अगर बात करें तो काफ़ी अच्छा एक प्रोजेक्ट हो सकता है। बेसिकली बताऊँ तो मेरे पोर्टफोलियो का बहुत बड़ा पार्ट नहीं है, क्योंकि मैं नए कॉइन्स पे ज़्यादा रिसर्च करता हूँ, नए कॉइन्स पे ज़्यादा इन्वेस्ट करता हूँ, बट फिर भी हम यहाँ पे मैनेज कर लेते हैं ब्रेकआउट्स पकड़ के और ब्रेकआउट्स को ट्रेड करने की, तो फिर वहाँ पे हमें मिल जाता है मौका। आप देखोगे अगर तो बहुत सारी जो इकोसिस्टम है बहुत बड़ा है इसका। डीफाई में सेवन एट्टी डैप्स हैं, एनएफटी में फाइव सेवेंटी वन प्रोजेक्ट्स हैं, गेमिंग में थ्री वन टू प्रोजेक्ट्स हैं, ब्लॉकचेन में हंड्रेड एंड थ्री ब्लॉकचेन्स है, डेटा प्रोवाइडर वन जीरो थ्री है, नोड ऑपरेटर नाइन्टी है, और बिल्ड यहाँ पे एक सेक्शन है जिसमें एट्टी वन है। तो यहाँ पे बहुत बड़ा वास्ट इकोसिस्टम है और चेन लिंक एक काफ़ी स्ट्रॉन्ग प्रोजेक्ट है। देखा जाए तो आ, मैं बोलूँगा फंडामेंटली। और बात आती है जब टेक्निकल साइड की, तो टेक्निकल साइड भी आपको इस वीडियो में मैं दिखाने वाला हूँ। सो यहाँ पे चेन लिंक एक काफ़ी अच्छे, अ, मैं बोलूँगा कि, अ, डिस्ट्रीब्यूशन जोन में था, यहाँ पे अक्यूमुलेशन जोन था, यहाँ पे साइडवेज रेंज थी। मैंने काफ़ी सारी वीडियो में आपको बताया है कि जब आप साइडवेज रेंज दिखती है, अगर आप डिसीजन लेते हो तो यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छा फ़ायदा बनता दिखता है। हमने चेन लिंक पे काफ़ी सारे ब्रेकआउट पकड़े हैं, 8.4 पे भी पकड़ा है, इस रेंज का भी ब्रेकआउट पकड़ा है। एंड अब ये जो रेंज है यहाँ पे आप ग्रीन लाइन देख रहे हो, मार्क डाई ऑलरेडी ब्रेकआउट में दे चुका था पहले अपनी वीडियो में भी 7.23 का, तो इसको ब्रेकआउट करके इसके ऊपर प्राइस सस्टेन कर रहा है। हमारा ऑसिलेटर गुरु इंडिकेटर यानी कि हमारा स्नाइपर विद गन पाउडर क्या कहता है देखेंगे तो यहाँ पे जो स्नाइपर है वो बुलिश है और गन पाउडर भी काफ़ी अच्छा खासा है। यहाँ पे आप देख सकते हो बुलिश सिनेरियो उसका क्या होता है। अभी तक ये प्राइवेट इंडिकेटर है, soon this will be launched in public. So हमारा यहाँ पे बुलिश सिनेरियो मीट हो गया था जब ग्रीन लाइन ने क्रॉस किया था रेड लाइन को। Let me just mark it on the indicator and you will know how bullish it was and where where we took entry and all. So यहाँ पे आप देख सकते हो दिस वाज द टाइम जब ऑसिलेटर ने यहाँ पे जब, अ, हमारे स्नाइपर इंडिकेटर ने एक हमें इंडिकेशन दी थी that this is gonna be bullish in daily time frame. So यहाँ पे आप देख सकते हो कितना गेन मिला, 25% का गेन। ऑब्वियसली चेन लिंक जो है वो एक बड़ा एसेट है, तो यहाँ पे मूवमेंट जो होगी वो थोड़ी स्लो ही रहेगी। बट देखो अगर आप आर डब्ल्यू ए में इन्वेस्ट करना चाहते हो तो सबसे पहले आपको पकड़ना किसको, ओरेकल्स को पकड़ना है। तो यहाँ पे चेन लिंक कब तक बुलिश रहेगा, जब तक 17.23 के ऊपर सस्टेन कर रहा है। यहाँ पे हमने देखा थ्री डे टाइम फ्रेम में, थ्री डे टाइम फ्रेम पे हमें ये कैंडल क्लोज चाहिए 17.23 पे, और उसके बाद जो मेजर रेजिस्टेंस, ऑब्वियसली ये टाइम लेगा, थ्री डे का टाइम फ्रेम का चार्ट है तो वो सिंगल कैंडल में तो नहीं जाएगा दोस्त, बट आने वाले कुछ महीनों में चेन लिंक अट्ठाईस डॉलर पे देखने को हमें मिल सकता है। अब ये तो बात हो गई पुराने कॉइन की, मैंने आपको बता दिया कि ज़्यादा इंटरेस्ट पुराने कॉइन्स पे है नहीं, although it is a very very strong project. Chain link को मैं बोलूँ तो मेरी नज़रों में काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, और जैसे जैसे आर डब्ल्यू ए की हाइप बनती जा रही है और ओरेकल्स की भी हाइप बनती जाएगी, और जितने लोग ओरेकल्स को समझते जाएंगे यहाँ पे प्राइस एप्रिसिएशन भी आपको होता दिखेगा। अब बात करते हैं पिथ की, यानी कि पिथ नेटवर्क की। बहुत सारे लोग इसको पाइथ बोलेंगे, पिथ बोलेंगे, कुछ लोग पाइथन बोलते हैं, पाइथन नहीं है ये, बट एनीवेज बोलते हैं हम क्या है उससे फ़र्क नहीं पड़ता। सबसे पहले हम यहाँ पे क्या देखेंगे, वेस्टिंग शेड्यूल, क्योंकि ये काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा मुझे। देखो यहाँ पे अभी पाइथ में या पिथ में इस टाइम पे काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट है लोगों का स्टेकिंग करने का, क्योंकि इनका इकोसिस्टम बहुत बड़ा है और ऐसा बोला जा रहा है कि जो बंदा स्टेक करेगा उसको यहाँ पे अच्छा खासा रिवॉर्ड मिल सकता है in form of air drops, ठीक है। और एयर ड्रॉप ही है असली हाइप, देखा जाए तो इस साइकिल की असली हाइप तो एयर ड्रॉप ही है, क्योंकि एक बंदा है पैसे लगा रहा है, रिसर्च कर रहा है, सब कुछ कर रहा है, और एक बंदा है जिसमें पैसा थोड़ा कम है बट वो एयर ड्रॉप में पूरी मेहनत कर रहा है, तो वो सबसे ज़्यादा पैसा ऑब्वियसली कमा रहा है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो इनका जो अनलॉक है, अगला अनलॉक जो हमें देखने को मिलेगा which I really like is in May. So मैं फरवरी में वीडियो बना रहा हूँ, 107 दिन बाद अनलॉक है, जो कि एक काफ़ी अच्छा ग्रोथ पोटेंशियल देता है पाइथ को। और पाइथ अभी रिसेंटली बाइनेंस पे भी लिस्ट हो गया, जो कि काफ़ी बड़ी अचीवमेंट होती है काफ़ी सारे कॉइन्स के लिए। अगर आप देखोगे इनका इकोसिस्टम भी काफ़ी ज़्यादा ग्रोइंग है। यहाँ पे ऑब्वियसली चेन लिंक से बड़ा नहीं है, बट काफ़ी ग्रोइंग इकोसिस्टम है Being a new new project. So नए प्रोजेक्ट्स में हमेशा मैं बोलता हूँ कि नए प्रोजेक्ट जो होते हैं वो गोल्ड होते हैं। सो, उस गोल्ड में आप पैसा लगा रहे हो, ऑब्वियसली रिस्क ज़्यादा होता है नए प्रोजेक्ट्स में, क्योंकि आप एक तरह से स्पेकुलेशन कर रहे हो कंपनी के फ्यूचर के बारे में। बट अगर आपकी रिसर्च स्ट्रॉन्ग है दोस्त, तो ये कॉइन्स आपको अच्छा खासा फायदा दे सकते हैं। पिथ के हम प्राइस एक्शन की भी बात करेंगे, देखेंगे क्या गलती लोग कर देते हैं, राइट। सो यहाँ पे आप देख सकते हो 400 प्लस डेटा फीड्स हैं, 250 प्लस ऐप्स हैं या फिर डिसेंट्रलाइज ऐप्स हैं, डैप्स, जो कि यूज़ कर रही है इनके ओरेकल को। 45 ब्लॉकचेन्स इन्होंने कर रखी है इंटीग्रेट, और 80 मिलियन प्लस अपडेट्स ये दे चुके हैं हमने ओरेकल के थ्रू। यहाँ पे आप देख सकते हो ये डेटा जो लाते हैं बाइनेंस जैसे और बड़े-बड़े मैं बोलूँगा प्लेटफॉर्म से लाते हैं, और यहाँ पे काफ़ी सारी ब्लॉकचेन्स भी इन्होंने इंटीग्रेट कर रखे हैं। So this is a very good project I would say. I am not staking it to be very honest, क्योंकि मैं टीआर स्टेक कर चुका हूँ तो मैं पिथ स्टेकिंग पे अभी नहीं जाऊँगा, बट पिथ पे मैं छोड़ नहीं रहा हूँ चीज़, ठीक है। तो पिथ का अगर आप चार्ट देखेंगे तो अभी न्यूज़ आई बाइनेंस की, और यहाँ पे एक अच्छा स्पाइक हमें देखने को मिला, और हमारी कंडीशन यहाँ पे मीट हो गई थी 37 सेंट्स पे, राइट। अब यहाँ पे एक ग्रीन लाइन दिख रही है आपको जो 37 सेंट्स है। लोग क्या गलती करते हैं, आप क्या गलती करते हो? अगर आप ये गलती करते हो ना, आपको रोकना पड़ेगा ये गलती करने से पहले। ये चार्ट को देखना बहुत ज़रूरी है if you are taking entries. अगर आप ब्रेकआउट पकड़ना चाहते हो तो you should know what is the breakout level. So यहाँ पे 37 का हमारा ब्रेकआउट लेवल था, जिसका मैंने ब्रेकआउट अपने प्रीमियम सर्कल में दिया था। तो 17 जनवरी को हमने ब्रेकआउट दिया था। यहाँ पे आप देख सकते हो ब्रेकआउट पॉइंट था 0.378, ठीक है। और आज हम बात कर रहे हैं फरवरी में, ठीक 15 से 20 दिन बाद, तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि अच्छा खासा ब्रेकआउट हमें मिला। अब आपको ध्यान रखना है यहाँ पे एक हमारे पास अच्छा खासा सपोर्ट है जो कि 0.47741 पे है। अगर आप यहाँ पे पिथ पे एंट्री बनाना चाहते हो so you should use my strategy जो मैं हमेशा आपको बोलता हूँ, विच इज़ पार्शियल एंट्रीज। देखो पार्शियल एंट्री में क्या होता है, आप पैसा थोड़ा कम कमाते हो पर रिस्क आपका बच जाता है। बीइंग अ न्यू कॉइन, और इसका जो मैं बोलूँगा कि टोकन वेस्टिंग शेड्यूल भी अच्छा लग रहा है, तो एक, एक सपोर्ट यहाँ पे भी है, मेजर सपोर्ट 0.37 पे, तो आपने 40% तो यहीं लगा लिया। If you are bullish obviously you have to do research. मैं तो पहले ही पकड़ चुका हूँ यहाँ पे ऑब्वियसली इसको। सो यहाँ पे 30% आप यहाँ लगाओगे and thirty forty is seventy percent, and आप 30% ही दोस्त, थर्टी परसेंट जो है उसको मैं बोलूँगा कि आप रख लेते हो वर्स्ट केस सिनेरियो के लिए, तो हम इसको डुप्लीकेट कर देते हैं, क्लोन कर देते हैं, and thirty percent goes है on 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 this support, ठीक है। जो, जो एक मैक्रो सपोर्ट है, तो यहाँ पे आप ध्यान दे सकते हो पाइथ पे। Pyth is a very very important coin, मुझे लगता है अच्छा ग्रो करेगा। मार्केट कैप वाइज अगर आप देखोगे ना चीज़ों को, तो मार्केट कैप ऑब्वियसली बहुत कम है चेन लिंक से। देखो मार्केट कैप कम है यहाँ पे, अगला अनलॉक जो 3 महीने 16 दिन बाद है, बट यहाँ पे ओवरव्यू में हमें कुछ फैक्ट्स देखने हैं। पाइथ देखो एक सबसे अच्छी चीज़ है इनके बारे में ना, सेंटिमेंट अच्छा है। सेंटिमेंट अच्छा क्यों है? क्योंकि इन्होंने देखो आप एयर ड्रॉप कम्युनिटी को हल्के में नहीं ले सकते। मैं ये नहीं कह रहा कि कोई अगर कंपनी एयर ड्रॉप नहीं दे रही तो उसका सक्सेस रेशियो नहीं होगा, बट एक स्टार्टिंग में जो पॉजिटिव वाइब है, हाइप है, मार्केटिंग है, वो कम्युनिटी करके दे देती है। लोग इस चीज़ को नहीं समझते। ब्लॉकचेन में क्या होता है, अगर आप देखोगे पुरानी कंपनीज को तो वहाँ क्या होता है, एडवर्टीजमेंट होती है। तो ये एक तरह से एडवर्टीजमेंट है by rewarding the people. This is called blockchain testing. लोग इनका ब्लॉकचेन टेस्ट कर रहे हैं, ठीक है, उनको रिवॉर्ड मिल रहा है। तो ये game testers and we can say सॉफ्टवेयर टेस्टर्स, ऑलरेडी ऐसे लोग हैं मार्केट में ना। आप तो एयर ड्रॉप में, एयर ड्रॉप बोला जाता है ब्लॉकचेन स्पेस में इस चीज़ को। सो यहाँ पे बहुत ज़्यादा पॉजिटिव वाइब्स है क्योंकि लोगों ने इससे पैसा कमाया, तो वो लोग इसके सपोर्टर रहेंगे टिल द बुल रन और यहाँ पे अच्छी मार्केटिंग मिलेगी। तो यहाँ पे seven thirty eight million dollar की मार्केट कैप है, ठीक है, जहाँ पे चेन लिंक की दस बिलियन डॉलर है। तो आप कैलकुलेशन कर सकते हो अगर चेन लिंक की दस बिलियन डॉलर की मार्केट कैप को भी कैप्चर कर लेता है, ठीक है, पाइथ, तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट यहाँ पे पाइथ में मिल सकता है। But you have to make a strategy. Her coin आप नहीं खरीद सकते, अपने फंड के हिसाब से भी आपको चीज़ें मैनेज करनी है। अगर मैं देखूँ फोर आवर टाइम फ्रेम में आपको देख के बताऊँ that what is my setup saying, so my setup is getting bullish. यहाँ पे एक सिनेरियो मुझे आता दिख रहा है, देखो यहाँ पे ये सिनेरियो आया था, let me just market for you, फिर आपको पता लगेगा कि हाँ ये चीज़ काम कैसे कर रही है। सो यहाँ पे मैं मार्क करता हूँ क्या सिनेरियो था। यहाँ पे रेड लाइन जो थी वो ग्रीन लाइन से ऊपर थी और ग्रीन लाइन थी वो वाइट लाइन से ऊपर थी। तीन लाइन आपको ये दिख रही है, थिक लाइन्स। एंड ये जो क्लाउड है जिसको मैं गन पाउडर बोलता हूँ, जो कि पावर देता है मूव्स को, यहाँ पे क्लाउड ने हमें सपोर्ट कर दिया, यानी कि क्लाउड इस वाइट लाइन से ऊपर चले गया और एक्सट्रीम एरियाज में चला गया। तो यहाँ पे ये सेम सिनेरियो यहाँ बनता दिख रहा है पाइथ में, देखो, ठीक है। क्लाउड ऑब्वियसली अभी सपोर्ट नहीं कर रहा, बट यहाँ पे क्रॉस हमें होता दिख रहा है, ठीक है, क्रॉस हमें होता दिख रहा है, जैसा क्रॉस हमें यहाँ दिखा था। तो अगर ये क्रॉस सक्सेसफुल होता है फोर आवर टाइम फ्रेम में, तो लास्ट टाइम जब ये क्रॉस हुआ था तो किस टाइप का ब्रेकआउट हमें देखने को मिला था, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 43% का। So not a small breakout. तो पिथ में थोड़ा सा ध्यान रख के आप पैसा लगा सकते हो if you are bullish on this. काफ़ी सारे लोगों ने ऑलरेडी पैसा लगा रखा है। एंड यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ, जब चीज़ पंप हो जाती है ना तब उसको कैच करने की कोशिश मत करो। अगर आपकी कोई चीज़ मिस हो गई तो उसका ब्रेकआउट आप छोड़ दो, कोई और ब्रेकआउट कैच करने की कोशिश करो। तो यहाँ पे मैंने आपको दिखाया था पिथ का मैंने ब्रेकआउट यहाँ पे दिया था पॉइंट थ्री सेवन पे, तो आपको चीज़ पंप होने से पहले रेडी रहना पड़ेगा with some macro levels if you want to catch breakout. So एक स्ट्रैटेजी तो उन लोगों के लिए जो बहुत ज़्यादा एक्टिव है, दूसरी स्ट्रैटेजी इन लोगों के लिए जो मार्केट में एक्टिव नहीं है बट एक्टिव इन्वेस्टर्स हैं। आपको रिसर्च तो देखो फंडामेंटल करनी ही पड़ेगी दोस्त, आपको समझना पड़ेगा कि किस चीज़ में आप पैसा लगा रहे हो, वरना चाहे कितनी ही चीज़ वो पंप हो जाए आपको नुकसान दे जाएगी। तो इस चीज़ का थोड़ा ध्यान रखो। एंड ब्रेकआउट लेवल, अब मैं बताऊँ मैक्रो ब्रेकआउट लेवल, थोड़ा सा वेट कर सकते हो, पेशेंस है आपके अंदर, जो बंदा चार्ट पे रह सकता है उसके लिए बता रहा हूँ। तो 15% ऊपर यहाँ पे पॉइंट फाइव फाइव या पॉइंट फाइव फोर के ऊपर, या आप मार्क कर सकते हो लेवल्स अपने चार्ट में, स्क्रीनशॉट ले सकते हो उसका। इसके ऊपर जब डेली क्लोजिंग मिलेगी तो this will go into price discovery range, और यहाँ पे बहुत बड़े बड़े मूव पाइथ में मैं बोलूँगा बन सकते हैं, क्योंकि आर डब्ल्यू की हाइप जैसी है ना, ओरेकल का यूज़ केस बढ़ जाएगा, ठीक है। सो ओरेकल्स में काफ़ी कुछ होगा जिससे आप पैसा बना सकते हो। You have to be active. और अगर आप एक एक्टिव इन्वेस्टर हो बट ट्रेडर नहीं हो, या आपको चार्ट्स नहीं देखने आते, ब्रेकआउट आप कैच नहीं कर सकते, तो बहुत ईजी है, कुछ नहीं करना आपको, कोई भी कॉइन का फंडामेंटल रिसर्च करना है। आप जिस एरिया पे बुलिश हो जाओ उसी एरिया से ऑर्डर लगाने चालू करो। Forty thirty thirty keep it this way. आप बहुत अच्छा एक स्ट्रैटेजी के साथ बाइंग करोगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी। बट दिक्कत कहाँ आती है? कन्विक्शन में। क्योंकि कन्विक्शन क्यों नहीं बनती लोगों की? कन्विक्शन इसलिए नहीं बनती क्योंकि ठीक रिसर्च नहीं कर रहे लोग, मतलब आप ये रिसर्च नहीं कर पा रहे हो कि चीज़ है क्या, इस रिसर्च को स्ट्रॉन्ग रखो, आपको पता होना चाहिए चीज़ क्या है, ठीक है। सो ये तो हो गई पाइथ की बात, सेकंड कॉइन। अब आता है एक और नया कॉइन पाइथ की तरह, जहाँ पे एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी बनती दिखती है, जिसका नाम है सुप्रा ओरेकल। सो सुप्रा ने अभी तक 26 मिलियन डॉलर्स में बोलूँगा रेस किए हैं। सुप्रा में काफ़ी टाइम से बुलिश हूँ, सुप्रा हमारी जेम लिस्ट में भी है, तो जेम लिस्ट में तो ऑब्वियसली बात है, मैंने आपको प्रॉमिस कर रखा है कि जो जो कॉइन्स मैं बाई करूँगा नए, उसका बाइंग स्ट्रैटेजी, उसका एनालिसिस या फिर उसका एक अच्छा buying properly with risk management मैं आपको दूंगा। अभी पास्ट में मैंने काफ़ी सारी बाइंग दी भी है, उनमें प्रॉफिट हुआ भी लोगों का। तो सुप्रा ओरेकल को आप देखोगे तो हमारी लिस्ट में काफ़ी पहले से, और यहाँ पे अब ये लॉन्च होता दिखता है, सारी चीज़ें मैं आपको दिखाने वाला हूँ। बट यहाँ पे एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है, इनके बारे में थोड़ी रिसर्च करो। तो आप इनका देखोगे अगर इकोसिस्टम, तो काफ़ी बड़ा अच्छा खासा फुल ग्रोन इकोसिस्टम है। अगर 285 है, पिच से अभी कम है, बट ये अभी लॉन्च भी नहीं हुआ, right. So they are working great. मैं बोलूँगा यहाँ पे आपको काफ़ी सारे पार्टनर्स दिख जाएंगे जो इनकी टेक्नोलॉजी को यूज़ कर रहे हैं। कॉर्पोरेट पार्टनर्स में जाओगे तो मास्टर कार्ड का भी आपको नाम मिलेगा, अनाउंसमेंट आप चेक कर सकते हो इनकी वेबसाइट से जाके, राइट। सो अब यहाँ पे सुप्रा लॉन्च तो नहीं हुआ है, और सुप्रा ने बीच में क्या किया था, आईसीओ निकाला था। अब बहुत सारे लोग यहाँ पे ओवरनाइट रिच बनना चाहते हैं, बट कभी-कभी मैं अपने डिसीजन बहुत सोच समझ के लेता हूँ। सितंबर में आईसीओ आया था, ये 25 अक्टूबर को सॉरी आईसीओ आया था, तो मैंने आईसीओ में पार्टिसिपेट नहीं किया था। मैंने आपको बता दिया था यहाँ पे कि यहाँ पे सुप्रा टीम ने कंफर्म कर दिया कि जो लॉन्च होगा, टीजीई होगा, टोकन जनरेशन इवेंट, जहाँ पे कॉइन लॉन्च होगा, वो फर्स्ट क्वार्टर ऑफ 2024 में होगा। तो मैंने यहाँ पे पैसे नहीं लगाए थे। तो मेरा यहाँ पे डिसीजन ये था कि मैं पार्टिसिपेट नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि दो सौ डॉलर फंसाने से अच्छा है कि मैं इस दो सौ डॉलर को यूज़ कर लूँगा अपने। देखो दो सौ डॉलर किसी के लिए छोटे हो सकते हैं, किसी के लिए बड़े हो सकते हैं, ठीक है भाई। तो अपने लिए तो सारे पैसे बड़े हैं, हम तो दस डॉलर को भी वैल्यू देते हैं। सो दो सौ डॉलर मैंने यहाँ ना लगा के मैंने कई सारे कॉइन्स ट्रेड किए, उनमें मुझे फ़ायदा हो गया। और अब क्या होगा, ये लॉन्च होगा तो लॉन्च पे मैं देख लूँगा, अपनी स्ट्रैटेजी के साथ ब्रेकआउट पकड़ूंगा, अपने कॉइन को करूँगा फ्री, अपने प्रॉफिट को करूँगा hold, and I am good to go. So ये तो हो गई एक स्ट्रैटेजी। अब दूसरा जो एक बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी है, जो जीरो से टेन थाउजेंड डॉलर तक का आपको प्रॉफिट ये बुल रन में दे सकता है, वो है इनका एयर ड्रॉप। सो इनका एक एयर ड्रॉप आने वाला है, बहुत ईजी है, बहुत बहुत सिंपल है। यहाँ पे आपको कुछ मिशंस करने हैं, नीचे ऑफिशियल लिंक मैंने दे रखा है, अगर आपने नहीं किया तो अभी भी आप कर सकते हो, आपके पास टाइम है। आपको यहाँ पे सिंपली ये मिशंस करने हैं। इन मिशंस में क्या करना है भाई, पहले तो आपको ऑब्वियसली अपना ईमेल बाइंड करना पड़ेगा, वॉलेट की जरूरत नहीं है यहाँ पे, ईमेल बाइंड करो, केवाईसी कर लो, एंड उसके बाद what you have to do is you have to study about Supra. तो यहाँ पे एक आर्टिकल देंगे आपको, एक ऑडियो देंगे, उसमें आप इसको बहुत ईजिली भी कर सकते हो एआई के थ्रू, राइट। इसको बहुत ईजिली कर सकते हो। एक क्वेश्चन कॉपी करो, बार्ड में, चैट जीपीटी में, फ्री किसी भी एआई टूल में उसको पेस्ट करो, आंसर आपको मिल जाएगा, आंसर मैच करो और साइन कर दो। यहाँ पे कितने मिशन है अभी तक, 39। एक घंटे दो घंटे आप बैठ जाओगे, थोड़ी मेहनत करोगे। देखो इसमें एक फ़ायदा ये भी है, आपको प्रोजेक्ट के बारे में बहुत कुछ सीखने को भी मिल रहा है, राइट, कि प्रोजेक्ट करता क्या है, ये इन्होंने बहुत अच्छे से ओरेकल को समझा रखा है। This is what I like. बहुत सारे पार्टिसिपेंट्स हैं यहाँ पे, इनका मिशन 41 आने वाला है, 39 चल रहा है, 40 भी आने वाला है, राइट। 39 तक आप कर सकते हो मिशन जो आपके रह गए हैं वो कर लो, ठीक है। काफ़ी सारे मिशन है, कंप्लीट करोगे तो आपको सुप्रा का एयर ड्रॉप मिलने का चांस है। यहाँ पे 400 मिलियन सुप्रा कॉइन्स का एयर ड्रॉप मिलने वाला है, ठीक है। सो अब यहाँ पे कोई पैसा तो लगेगा नहीं आपका, ठीक है, आपका लगेगा time and time is money, so let's invest some time and make some money. So तीन कॉइन मैंने यहाँ पे आपको बताया है, चेन लिंक बताया, ठीक है, जहाँ पे एक अच्छी रेंज ब्रेकआउट हुआ है। मैंने बता दिया है किस पॉइंट के ऊपर हमें क्लोजिंग मिलती रहेगी तो हम बुलिश रहेंगे, वो है 17.23 डॉलर्स। मैंने बता दिया है कि अगर देखा जाए इन तीनों को तो तीनों में फंडामेंटली अभी भी चेन लिंक सबसे स्ट्रॉन्ग है, but I will focus more on Pyth, जहाँ पे मैं ऑलरेडी बाइंग कर चुका हूँ पॉइंट थर्टी सेवन पे, ठीक है। एंड मैंने आपको बता दिया है कैसे ये ब्रेकआउट और ज़्यादा बुलिश हो सकता है, कौन से लेवल पे हो सकता है, चार्ट पे मैंने आपको बता दिया। This is the breakout level point five four nine one seven, इसके ऊपर क्लोजिंग मिले आपको at least one day time frame की, तो यहाँ पे प्राइस डिस्कवरी रेंज में ये चला जाएगा, यानी कि ऊपर ज़्यादा कोई रेजिस्टेंस नहीं है और एक अच्छा प्राइस डिस्कवरी रेंज आएगा। मैंने आपको पाइथ के बारे में ये भी बता दिया कि इसका जो टोकन अनलॉक है वो आने वाले टाइम में थोड़ा सा लेट है, तो अच्छा रहेगा हमारे लिए। एंड सुपरा का लिंक ऑफिशियल नीचे डिस्क्रिप्शन में रहेगा। You are just learning and answering questions, MCQ है भाई, एमसीक्यू, ठीक है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आपको यहाँ पे मिलेंगे और उन पे आप आंसर दे सकते हो और मज़ा आ रहा है, क्या दिक्कत है, करके देखो। नहीं हो रहा कोई बात नहीं, टेंशन मत लो, क्योंकि जब कॉइन आएगा तो आपका भाई आपको TELEGRAM में इसकी बाइंग स्ट्रैटेजी ज़रूर देगा। तो TELEGRAM ज्वाइन कर लेना एंड सुपरा को फॉलो करना ज़रूरी है इनके TWITTER पे, बिकॉज वहाँ पे सारी इन्फॉर्मेशन आएगी regarding the T G E token generation event, यानी कि कॉइन लॉन्च होगा। तो इन्होंने बोल दिया कि आने वाला है, एक काफ़ी बड़ा दिन है। मेरे को भरोसा है सुपरा पे कि ये ठीक ठाक परफॉर्मेंस इस बुल रन में करेंगे। देखो बुल रन में तो शिट कॉइन भी परफॉर्म कर जाते हैं, ठीक है, और आपकी रिसर्च अगर स्ट्रॉन्ग है तो वो कॉइन आपको बहुत अच्छे कन्विक्शन के साथ पैसा देके जाता है। रिसर्च में क्या होता है, फॉर एग्जांपल आपने एक कॉइन लिया बिना रिसर्च करे, ठीक है, वो टू एक्स हो गया, आप डर गए, आपने फटाफट बेच दिया। बट अब जो है स्ट्रैटेजी धीरे धीरे चेंज हो रही है भाई, अब हम अपना होल्ड योर प्रॉफिट स्ट्रैटेजी धीरे धीरे खत्म ही कर देंगे। अब हम होल्ड योर एंट्री करेंगे, टू एक्स पे फिफ्टी परसेंट पे हमने कई कॉइन्स फ्री करे पिछले एक साल में, चालीस पचास कॉइन्स फ्री कर लिए, कई ब्रेकआउट पकड़े। बट अब ये टाइम है जहाँ पे twenty x, thirty x, forty x हमारे पास कमाने का, जो हमारा फ्री बैक पड़ा है वो तो पड़ा ही है, राइट। अब हम यहाँ पे अपनी कैपिटल को बहुत अच्छे से मैनेज कर चुके हैं और हम कोशिश करेंगे एक लॉन्ग टर्म विजन के साथ, एक साल के विजन के साथ एंट्रीज बनाने की। तो ऐसी वीडियोस मैं आपके लिए लाता रहूँगा, इन्फॉर्मेशन आपको देता रहूँगा। नीचे दिया हुआ है सुपरा का ऑफिशियल लिंक, उससे जाके आप ये टास्क कर लो if you want this airdrop. और एयर ड्रॉप में आपका कोई इंटरेस्ट नहीं है, आपको लगता है कि नहीं टाइम नहीं है आपके पास, आपको लॉन्च पे लेना है तो वेट करो लॉन्च का, जब आएगा तो मैं अपना बाइंग स्ट्रैटेजी आपके साथ करूँगा शेयर। तो मिलेंगे दोबारा नई वीडियो, नई कंटेंट और नई अर्निंग अपॉर्चुनिटीज़ के साथ ब्लॉग व्लॉग पे अगले हफ्ते के पहले या दूसरे दिन में, यानी कि मंडे या ट्यूसडे में, मैं पूरी सी कोशिश करूँगा कि twenty R W A narrative coins with fundamentals with technicals आपके लिए लेके आऊँ। बट थोड़ा सा टाइम लगता है भाई, क्योंकि हम भी थोड़ी सी रिसर्च करते हैं और रिसर्च को पावर देने के लिए वीडियो को लाइक कर देना। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो। अगर चैनल पर नए हो तो नए मत रहो, पुराने हो जाओ, चैनल को कर दो सब्सक्राइब। मिलेंगे दोबारा, see you again, take care.